Hi folks, let's level up. तो यार वो कहते हैं ना,
तो ये क्लाउड बेनिफिट भी कर सकता है।
तो क्लाउड का मतलब है कि any service on virtual network. तो जब कोविड आया था तो मोस्टली कंपनीज ने क्लाउड को अडोप्ट करना स्टार्ट कर दिया था। तो मार्केट में अपॉर्चुनिटीज ऐसे बढ़ी जैसे मेरी गर्लफ्रेंड के नखरे बढ़ते जा रहे हैं। तो cloud computing काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग technology बन गई। तो इससे aws और azure दोनों का मार्केट कैप काफ़ी ज़्यादा बढ़ा। धीरे धीरे कंपनी ने gcp को भी यूज करना स्टार्ट कर दिया है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी क्लाउड की जर्नी कैसे स्टार्ट करें ताकि आप इसे आसानी से सीख पाएँ और फ्यूचर में एक अच्छा पैकेज ले पाएँ। तो वीडियो में मेरे साथ बने रहें। तो क्लाउड सीखने के लिए आपको कम से कम भी पाँच से छः महीने आराम से लग जाएंगे। तो आप ज़्यादा जल्दबाजी मत करना, मुझे एक महीने में करना, मुझे दो महीने में करना, मुझे इतनी तारीख को इंटरव्यू देना है। वो चीज़ें आप धीरे धीरे सीखेंगे तो ही काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, तभी आप उसे इफेक्टिवली सीख पाओगे। तो क्लाउड सीखने के लिए आपको मैं मेनली चार चीज़ें बताऊंगा जिनसे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ की बात करते हैं, तो यहाँ पे आता है नेटवर्किंग। तो नेटवर्किंग क्लाउड सीखने के लिए उतना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जितना पैग लगाने वाले के लिए चखना। आपको एडवांस नेटवर्किंग नहीं सीखनी, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो सब मैं आपको बताऊंगा, तो आप उनको सीख सकते हैं। यहाँ पे आता है आईपी एंड इट्स टाइप्स, फिर यहाँ पे आता है subnetting, OSI model, TCP IP model, DNS, DHCP, different type of ports and protocols. तो ये सब चीज़ें आपके लिए इनफ रहेंगी। बाकी नॉलेज है जितनी गेन करोगे उतनी कम है। तो अब चलते हैं अपने इंपॉर्टेंट पॉइंट टू की तरफ। तो यहाँ पे आता है ऑपरेटिंग सिस्टम। तो operating system you can learn either Linux और विंडोज। तो वैसे मार्केट के हिसाब से लिनक्स ज़्यादा ट्रेंड में रहता है। तो इसके लिए आपको सीखना क्या क्या है वो सब मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे आता है user management, file management, process management, memory management, boot process, server patching. तो इस टाइप की चीज़ें आपको आनी चाहिए। बाकी आप अगर स्क्रिप्टिंग ऐड करेंगे तो वो आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। जैसे आप लिनक्स के केस में सीख सकते हैं सेल स्क्रिप्टिंग या फिर बैश स्क्रिप्टिंग, और आप विंडोज़ के केस में सीख सकते हैं पावर सेल स्क्रिप्टिंग। तो मेनली काम वैसे सर्वर पे ही होता है, तो सर्वर के ऊपर ऑपरेटिंग सिस्टम चल रहा होता है। तो अब आता है अपना पॉइंट नंबर थ्री, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जिसके लिए ये वीडियो है। तो यहाँ पे आता है आपका क्लाउड। तो आपको एक ना एक क्लाउड तो सीखना ही पड़ेगा। अगर आप ये क्लाउड सीखोगे तो आपके ऊपर पैसों की बारिश होगी। तो आप अपनी श्रद्धा के हिसाब से aws, azure या gcp कोई भी क्लाउड आप सीख सकते हैं। तो aws और azure के कंपैरिजन में अगर देखा जाए तो gcp का मार्केट कैप कम है, तो अभी करंटली वैसे उसको भी कंपनीज अडॉप्ट कर रही हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग क्लाउड कोई भी चुन सकते हैं। तो क्लाउड में यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के रोल होते हैं, तो आप अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग उन्हें चूज कर सकते हैं। अगर आपको कोडिंग में इंटरेस्ट है तो आप डेवलपर रोल की साइड जा सकते हैं। अगर आपको कोडिंग नहीं करनी, आपको ऑपरेशन या फिर सपोर्ट में जाना है तो आप cloud admin, cloud operations engineer या फिर आप क्लाउड सपोर्ट इंजीनियर रोल की साइड जा सकते हैं।
तो अभी चलते अपने आज के लास्ट और काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट की साइड। तो यहाँ पे आता है ऑटोमेशन। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको स्विच करने में या आपको जॉब पाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। तो यहाँ आते हैं कुछ टूल्स जिनके द्वारा आप इंफ्रा का काम कोड के थ्रू कर सकते हैं। इन टूल्स को इंफ्रास्ट्रक्चर एज ए कोड भी कहा जाता है। फॉर एग्जांपल टेराफॉर्म, और ये टेराफॉर्म टूल तीनों क्लाउड को सपोर्ट करता है, aws को भी, azure को भी और gcp को भी। तो इसे आप इजीली सीख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक अलग ही लैंग्वेज यूज होती है जिसमें आप कोड इजीली कर पाओगे, और इस लैंग्वेज को कहते हैं HCL, यानी कि हैशिकॉर्प कॉन्फ़िगरेशन लैंग्वेज। तो एक और बात, यहाँ पे अलग-अलग क्लाउड के अपने अलग-अलग infra as a code tools होते हैं। तो aws के केस में क्लाउड फॉर्मेशन, azure के केस में azure रिसोर्स मैनेजर और google cloud के केस में google cloud डिप्लॉयमेंट मैनेजर। तो सबके अपने अलग-अलग टूल्स होते हैं, बट वो कंपनी टू कंपनी डिपेंड करता है कि उन्हें क्या यूज करना है। तो मोस्टली कंपनीज टेराफॉर्म का ही यूज करते हैं। तो मेरी सजेशन के अकॉर्डिंग आपको टेराफॉर्म सीखना काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो जैसे ही आप अपना क्लाउड का सिलेबस खत्म करें तो उसके बाद सर्टिफिकेशन का प्लान जरूर करें, वो आपकी इंटरव्यू के दौरान भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। तो अगर आप यहाँ पे ऑपरेशंस या फिर एडमिन लेवल का जॉब ढूंढना चाह रहे हैं तो आपको उसके लिए सर्टिफिकेशन करना है। तो यहाँ पे aws के केस में आता है certified solution architect associate level, और यहाँ पे azure के केस में आता है AZ one zero four, और gcp के केस में आता है यहाँ पे gcp associate cloud engineer. बाकी जो लोग डेवलपमेंट में जाना चाहते हैं वो डेवलपमेंट के अकॉर्डिंग ही सर्टिफिकेशन कर सकते हैं। एक और मेन पॉइंट, आप जब भी पढ़ें, जहां से भी पढ़ें, तो आप नोट्स बना के पढ़ें, इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी और ये ट्राइड एंड टेस्टेड फॉर्मूला है। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो आप सबको कैसी लगी आप ज़रूर बताना। आशा करता हूँ कि आज की वीडियो ने भी आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ वैल्यू तो ज़रूर ऐड की होगी। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं या फिर क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, या फिर मुझे Instagram या फिर Linkedin पे फॉलो कर सकते हैं। तो खुद को बेहतर बनाने के लिए सब्सक्राइब करें।